वंदे कहो कहो मातरम, वंदे कहो कहो मातरम, बात है अपनी आन की, बात है अपनी शान की। जय भारत जय भारती, बोलो जय हिंदुस्तान की। नमस्कार दोस्तों, HAPPY STUDY ZONE में आपका स्वागत है और 15 अगस्त के हार्दिक शुभकामनाएं सभी को। चलिए आज हम एक नए टॉपिक को लेकर आए हैं, मानवाधिकार आयोग, और इससे संबंधित जितने भी प्रश्न हो सकते हैं, मिसलेनियस का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मानवाधिकार की। तो मानवाधिकार शब्द से आप क्या समझते हैं? देखिए, मानवाधिकार जैसा कि इसके टर्म से ही पता चल रहा है, मानव के अधिकार से संबंधित, ठीक है। आप जानते हैं कि हमारे देश में या पूरे विश्व में या जहाँ भी मानवाधिकारों का हनन होता है, उनको बहुत अलग-अलग तरीके से सताया जाता है, उत्पीड़न किया जाता है, तो उसके रक्षा के लिए मानवाधिकार आयोग और संरक्षण अधिनियम, ये सारी की सारी चीज़ें बनाई गई। नाम से ही बिल्कुल आपको रिलेट कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ फैक्ट की हम बात करेंगे तो एक जॉन लॉक हैं, ठीक है, जॉन लॉक। जॉन लॉक के अनुसार इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था कि व्यक्ति को तीन प्रकार के अधिकार प्राप्त थे, ठीक है, जीवन जीने की, स्वतंत्रता की और संपत्ति की, ठीक है। और अगर हम बात करें तो अमेरिकी स्वतंत्रता घोषणा पत्र में 1778 में बात कही गई कि व्यक्ति जन्म से स्वतंत्र है और बिल्कुल एक समान है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा हम कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट की बात करते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने मानवाधिकार संरक्षण घोषणा पत्र कब तैयार किया था? तो आपको पता होगा 10 दिसंबर 1948 को, 1948 को। इसीलिए 10 दिसंबर को क्या मनाया जाता है बताइए? अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है और ये कई बार एग्जाम में डायरेक्ट पूछा हुआ है, ठीक है। इसके अलावा हम बात करेंगे तो संयुक्त राष्ट्र संघ के मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा पत्र में कुल कितने अनुच्छेद रखे गए हैं ये भी पूछ लिया जाता है। तो टोटल 30 अनुच्छेद रखे गए हैं, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा नेक्स्ट फैक्ट की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों की घोषणा पत्र कब लागू की गई थी ये भी पूछ लिया जाता है, तो याद रखिएगा 1966 में, ठीक है। इसके अलावा हम बात करते हैं तो राष्ट्रपति द्वारा मानवाधिकार संरक्षण अध्यादेश की घोषणा कब की गई थी? तो वो समय था 1993 का, ठीक है। हालांकि भारत में अस्तित्व में कब आ गया था बताइए? तो अस्तित्व में आ गया था 14 मई को, 14 मई 1993 को ये अस्तित्व में आ गया था, मानवाधिकार की हम बात करते हैं तो। उसके बाद बात करें तो 8 जनवरी, 8 जनवरी 1994 को, 1994 है, याद रखिएगा ये 3 नहीं है, ये राष्ट्रपति के द्वारा स्वीकृति मिल गई थी, ठीक है। उसके बाद 28 सितंबर, ये डेट याद रखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट, 28 सितंबर 1993 को ये पूरे देश में लागू हो गया था, ये याद रखने योग्य बातें हैं। उसके बाद हम थोड़ा सा बात करते हैं मानवाधिकार संरक्षण कानून की।
ठीक है, मानव संरक्षण कानून की बात करते हैं तो यह कब का है? 1993 का ही है। ठीक है, टोटल अध्याय कितने हैं तो पूछ लिया जाता है, टोटल आठ अध्याय हैं, आठ अध्याय हैं और टोटल धाराएं कितनी हैं तो टोटल तैंतालीस धाराएं हैं। ठीक है, अब इसमें से भी हम कुछ बात करते हैं धारा दो की। ठीक है, धारा कौन सी है? धारा दो का घ के हम बात करें, घ की, तो इसमें क्या है तो मानवाधिकार का उल्लेख मिलता है। ये कई बार पूछा हुआ है कि धारा दो के घ में क्या मिलता है तो मानवाधिकार अधिकारों का उल्लेख मिलता है। ठीक है, उसके बाद हम बात करें तो अध्याय दो की बात करते हैं, वो धारा दो था, अब हम बात कर रहे हैं अध्याय दो। अध्याय दो की बात करेंगे तो इसमें क्या है, इसमें है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के गठन का प्रावधान है। ठीक है, गठन का प्रावधान किसमें है तो याद रखिएगा ये कौन सा है, अध्याय दो है। ठीक है, इसके अलावा हम बात करेंगे तो राष्ट्रीय मानवाधिकार का गठन कब हुआ था तो ये डेट वेरी इंपॉर्टेंट है, 12 अक्टूबर 1993 को। ठीक है, 1993 को, ये याद रखिएगा। अच्छा, पूछ लिया जाता है कि इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के, तो याद रखिएगा न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्र थे। कौन थे? न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्र थे। ठीक है, अभी वर्तमान में बात करिएगा तो कौन है बताइए, अभी वर्तमान में है अरुण कुमार मिश्र हैं। ठीक है, अरुण कुमार मिश्र, ये याद रखिएगा। उसके बाद और भी हम बात करते हैं अध्याय तीन, अध्याय तीन की धारा बारह, अध्याय तीन है धारा बारह है, इसमें क्या है, इसमें मानवाधिकार आयोग के कार्यों की चर्चा की गई है। पूछ लिया जाता है कि मानवाधिकार के कार्यों की चर्चा कहाँ की गई है, तो याद रखिएगा धारा बारह में किया गया है, धारा बारह में। अध्याय कौन सा है, तीन है। लेकिन धारा तेरह की बात करें तो मानवाधिकार आयोग की शक्ति के बारे में बात की गई है। ठीक है, शक्ति के बारे में, ठीक है, क्लियर है। तो बारह में क्या है, बारह में है मानवाधिकार आयोग के कार्यों के बारे में, और तेरह के बारे में क्या है, इसके शक्तियों के बारे में। अच्छा, एक धारा याद रखिएगा, धारा इक्कीस, ये अध्याय दो के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा। इसमें क्या प्रावधान है, इसमें प्रावधान है राज्य मानवाधिकार आयोग के गठन के बारे में, राज्य मानवाधिकार आयोग के गठन के बारे में इसमें जिक्र है। ठीक है, मेरे ख्याल से इतना इनफ है, कम से कम इतना कर लिए तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। मिसलेनियस है, इसमें हमें पीएचडी करने की आवश्यकता नहीं, बल्कि एक ओवरव्यू लेने की आवश्यकता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम के तहत सशस्त्र बलों के संबंध में प्रक्रिया दी गई है। इसका सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा बताइए? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, धारा 19 के अंतर्गत। धारा 19 के अंतर्गत क्या है कि सशस्त्र बलों के संबंध में प्रक्रिया दी गई है। ठीक है, नेक्स्ट अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू की आपको ये PDF मिल जाएगा टेलीग्राम में, टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो अभी अभी हमने बताया, आंसर क्या हो जाएगा बताइए। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्रा। ठीक है, देखिए इंग्लिश में भी है तो आपको PDF मिल जाएगा, जो बाइलिंगुअल खोजते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा है। टेलीग्राम में ये सारा का सारा PDF मिल जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम को कितने अध्याय और धाराओं में बांटा गया है? तो अभी अभी हमने बताया था क्या हो जाएगा, आठ अध्याय और टोटल तैंतालीस धाराएँ। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए। चार का सही आंसर हमने बताया है, ये नवंबर नहीं है बल्कि सितंबर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सितंबर याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। ठीक है, फाइव की तरफ बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव की हम बात कर रहे हैं, थोड़ा सा वेट करिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम 1993 की किन धाराओं में मानवाधिकार आयोग की कार्य और शक्तियां उल्लेखित हैं? इसके बारे में भी हमने बताया है, धारा क्या, धारा बारह और तेरह, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, जिसमें हमने बात किया था कि धारा बारह के अंतर्गत मानवाधिकार आयोग के कार्यों के बारे में जिक्र है और तेरह के बारे में हमने बताया था कि इसके शक्तियों के बारे में जिक्र है, हमने ऑलरेडी बताया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि मानवाधिकार आयोग की वह कौन सी धारा है जिसके अंतर्गत राज्य आयोग के अध्यक्ष अथवा किसी सदस्य को पद से विमुक्त किया जा सकता है, हटाया जा सकता है। सिक्स का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धारा तेईस इसका सही आंसर हो जाएगा। लेकिन अगर मैं एक क्वेश्चन पूछ लूँ, अगर मैं एक क्वेश्चन पूछ लूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष या सदस्य को कौन हटा सकता है। मैं बात कर रहा हूँ राज्य मानवाधिकार आयोग के सदस्य या अध्यक्ष को कौन हटा सकता है। आपके पास ऑप्शन है राष्ट्रपति, राष्ट्रपति और दूसरा ऑप्शन है राज्यपाल। देखिए यहाँ पे गलतियाँ हो जाती हैं, सभी लोग राज्यपाल को टिक करके आ जाते हैं जो कि गलत हो जाता है। हटाने का जो है शक्ति वो किसके पास होता है? तो ये होता है राष्ट्रपति के पास। हाँ, अध्यक्ष को अगर अध्यक्ष या सदस्य को त्याग पत्र देना है तब वो त्याग पत्र किसको देगा? राज्यपाल को देगा। लेकिन राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष या सदस्य को हटाने का प्रावधान कौन करता है? तो ये राष्ट्रपति करता है, राज्यपाल नहीं करता है। राज्यपाल क्या करता है? ये त्याग पत्र को एक्सेप्ट करता है, ये याद रखिएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या था? मानवाधिकार आयोग की वह कौन सी धारा है जिसके अंतर्गत राज्य आयोग के अध्यक्ष अथवा किसी सदस्य को पद से मुक्त किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी, धारा तेईस इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की।
सेवन नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम कब पारित हुआ था? सात का सही आंसर आपको बताना है। ऑलरेडी आप जानते हैं कि कब अधिनियमित हुआ था, तो 1990 में हुआ था, 1990 में। लेकिन गठन की बात करेगा राष्ट्रीय महिला आयोग के गठन की, तब कब हुआ था? 1992 में हुआ था। ये एक्ट है, ये, ये एक्ट है और ये गठन है, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, याद रखिएगा। तो कौन से एक्ट से हुआ था राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना? तो याद रखिएगा 1990 का एक्ट था और गठन कब हुआ था? तो 1992 में हुआ था। अब बताइएगा कमेंट करके कि राष्ट्रीय महिला आयोग के अभी अध्यक्ष कौन है, रेखा शर्मा है या रेखा मेनन है। साथ ही साथ आपको ये भी बताना है कि रेखा शर्मा कौन है, ठीक है, और रेखा मेनन कौन है। ये दोनों के बारे में आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। किस धारा के तहत मानवाधिकार आयोग के सदस्य लोक सेवक माने गए हैं? आठ का सही आंसर बताना है क्या होगा। तो आठ का सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, धारा उनतालीस के अंतर्गत, ठीक है। धारा उनतालीस के अंतर्गत क्या है कि मानवाधिकार आयोग के सदस्य क्या होंगे? लोक सेवाएं माने जाएंगे, लोक सेवक माने जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, धारा उनतालीस, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। विशेष लोक अभियोजन की नियुक्ति निम्न में से कौन करता है? नाइन का सही आंसर बताना है क्या होगा। बहुत लोग सोच रहे होंगे केंद्र सरकार, केंद्र सरकार नहीं होगा इसका आंसर, बल्कि इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राज्य सरकार इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए हम बात करते हैं तो आपको याद रखना है कि अध्याय, अध्याय सिक्स में, अध्याय सिक्स में क्या जिक्र है? तो अध्याय सिक्स में है मानवाधिकार न्यायालय है। क्या है? मानवाधिकार न्यायालय है। इसके अंतर्गत दो पार्ट में इसको बांटा गया है, ठीक है। एक तो धारा तीस है, एक धारा तीस है और एक धारा इकतीस है, ठीक है। अब देखिए ये दोनों में क्या है। अब इसमें जो तीस में कहा गया है वो राष्ट्रीय मानवाधिकार कोर्ट के बारे में बात किया गया है। राष्ट्रीय मानवाधिकार कोर्ट के बारे में किसमें बात किया गया है? तो धारा, धारा तीस में अध्याय कौन सा है? तो अध्याय सिक्स है, ठीक है। अच्छा, इकतीस की बात करें तो इकतीस में क्या है? विशेष लोक अभियोजन की बात है, जिसके बारे में क्वेश्चन में पूछा हुआ है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत क्या होगा? धारा इकतीस से विशेष लोक अभियोजन की स्थापना होगी, ठीक है। तो आप समझ गए कि अध्याय सिक्स जो है इसमें क्या जिक्र है, तो मानवाधिकार न्यायालय, ठीक है। अब धारा तीस हमने बताया, क्या बताया? राष्ट्रीय मानवाधिकार कोर्ट। और इकतीस के बारे में हमने बताया कि विशेष लोक नियोजन का प्रावधान है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? विशेष लोक अभियोजन की नियुक्ति कौन कराता है? तो राज्य सरकार, इसका सही आंसर हो जाएगा। अच्छा हाँ, दोनों के जो अपॉइंटमेंट है यानी कि राष्ट्रीय मानवाधिकार कोर्ट का यानी कि धारा तीस और विशेष लोक नियोजन यानी कि धारा इकतीस, तीस और इकतीस, तो ये दोनों का जो है अपॉइंटमेंट्स कौन कराता है? तो इसका जो नियुक्ति है वो स्टेट गवर्नमेंट कराती है, स्टेट गवर्नमेंट। तो इसका बेस सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की।
विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑलरेडी इसके बारे में हमने बात किया था, कब मनाया जाता है, तो इसका 10 दिसंबर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है, 10 दिसंबर को। क्यों? ऑलरेडी आप जानते हैं, इसके बारे में हमने शुरुआत में बात किया था कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने मानवाधिकार आयोग की घोषणा पत्र जारी किया था कब? 10 दिसंबर को, ठीक है, 10 दिसंबर को किया था, 10 दिसंबर 1948 को, इसलिए 10 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है, इंटरनेशनल Human Right डे मनाया जाता है, ऑलरेडी आप जानते हैं। और इसमें हमने ये भी बात किया था कि संयुक्त राष्ट्र संघ के मानवाधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा पत्र में कुल कितने अनुच्छेद है हमने बात किया था, तो टोटल 30 अनुच्छेद है, याद रखिएगा टोटल 30 अनुच्छेद हैं। और उसके बाद मानवाधिकार संरक्षण आयोग की बात हमने किया था, तो उसमें हमने क्या बात किया था बताइए, टोटल 8 अध्याय हैं और टोटल 43 धाराएँ हैं, ये भी याद रखिएगा, कई बार ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की। क्वेश्चन नंबर 11 क्या है कि सबसे पहले किन देशों में मानवाधिकारों को मान्यता प्राप्त हुई थी? ग्यारह का सही आंसर क्या हो जाएगा? एशियाई देशों में या फिर अफ्रीकी देशों में या ग्रीक राज्यों में या उपरोक्त सभी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ग्रीक राज्यों में। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। हमारे देश में प्रथम राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग निम्न में से किस वर्ष स्थापित हुआ था? बताइए। बारह का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो बारह का सही आंसर हो जाएगा बारह अक्टूबर, बारह अक्टूबर 1993 में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, बारह अक्टूबर 1993 इसका सही आंसर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। किस धारा के द्वारा मानवाधिकार आयोग संरक्षण अध्यादेश निरसित किया गया है? तो थर्टीन का सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए? फोर्टीन के तहत, थर्टी एट के तहत, ट्वेंटी फाइव के तहत या फोर्टी थ्री के तहत? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, धारा तैंतालीस के तहत। तो डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और बताइए कि अभी अभी हमने बताया था कि राष्ट्रपति के द्वारा कब स्वीकृत किया गया था, ये आप बताइए कमेंट पर, कमेंट करके इसका आंसर बताइए कि राष्ट्रपति के द्वारा ये कब स्वीकृति प्रदान किया गया था, डेट ईस्वी के साथ, और पूरे देश में कब लागू किया गया था बताइए। अट्ठाईस सितंबर 1993 को पूरे देश भर में लागू किया गया था। ये डेट याद रखिएगा, अट्ठाईस सितंबर 1993। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। कौन सी धारा के तहत राज्य आयोग अपनी विशेष रिपोर्ट राज्य सरकार को प्रस्तुत करता है? तो 14 का सही आंसर बताना क्या होगा। 14 का सही आंसर धारा 19, धारा 35, धारा 28 या धारा 34, कौन सा आंसर होगा बताना है। तो 14 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 28 धारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, उसके बारे में हम बात करते हैं कि अगर हम N H, N H R C के महासचिव की नियुक्ति किसमें जिक्र है अगर पूछ लिया जाए तो आपको क्या बताना है बताइए। तो देखिए लास्ट क्वेश्चन नेक्स्ट हम देखते हैं, इसमें ही क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की। निम्न में से किस धारा के तहत महासचिव की नियुक्ति संभव है? तो 15 का सही आंसर क्या होगा बताइए। धारा 5 के तहत, 9 के तहत, 11 के तहत या इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसी के बारे में हम बात कर रहे थे। धारा 11 के अंतर्गत क्या है, तो धारा 11 के अंतर्गत है महासचिव की नियुक्ति, महासचिव की नियुक्ति। और धारा 12 में हमने बात किया था कि मानवाधिकार आयोग के शक्ति के बारे में, सॉरी कार्य के बारे में जिक्र है, कार्य के बारे में। और 13 में इसके शक्ति के बारे में जिक्र है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग कब गठन, तो 12 अक्टूबर याद रखिएगा। पूरे देश में कब लागू हुआ, तो 28 सितंबर याद रखिएगा, ठीक है। राष्ट्रपति के द्वारा कब स्वीकृत किया गया, तो 8 जनवरी 1994, ये याद रखिएगा। अभी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो अभी वर्तमान में है अरुण कुमार मिश्र। प्रथम कौन थे, रंगनाथ मिश्र। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग संरक्षण अधिनियम में कितने अध्याय और कितने धाराएं हैं, तो 8 अध्याय हैं, टोटल 43 धाराएं हैं, ठीक है। अच्छा, कुछ आयोग देख लेते हैं जो कि हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और गाइस अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चैनल लाइक ज़रूर कीजिएगा, जितने लोग जुड़े हुए हैं, जितने लोग देख रहे हैं। अब हम बात करते हैं मानवाधिकार से जुड़े कुछ राष्ट्रीय आयोग के बारे में, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आपको डायरेक्ट देखने को मिल सकता है। तो देखिए, सबसे पहले है अनुसूचित जातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग। तो ये प्रावधान है संविधान के अनुच्छेद 338 में, ये एससी के लिए प्रावधान है, ठीक है। अगर हम एसटी की बात करते हैं तो एसटी के लिए 338 का ए है, 338 का ए है, ये एसटी के लिए है, ठीक है। एससी का हो गया 338 और एसटी का हो गया 338 का ए, ठीक है। अब उसके बाद हम बात करते हैं कि भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकार का प्रावधान किस में है, तो 350 के बी में है, 350 के बी में इसका जिक्र है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की, तो ऑलरेडी हम लोग बात किए हैं 1993, स्थापना कब हुआ है, 12 अक्टूबर 1993, 1993, ठीक है। राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृति कब दिया गया है, तो 8 जनवरी 1994, ठीक है। उसके बाद पूरे देश में कब लागू हुआ है, ऑलरेडी आप जानते हैं 28 सितंबर 1993, ठीक है। राष्ट्रीय मानवाधिकार के अभी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, कौन है इसके अध्यक्ष, तो बताइए। इसका जो सही आंसर है वो अरुण कुमार मिश्र है, ठीक है। उसके बाद प्रथम बात करिएगा तो कौन थे, श्री रंगनाथ मिश्र थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कि बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग, ये कौन से अधिनियम से है, एक्ट पूछ लिया जाता है तो एक्ट है 2005 का, ठीक है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय महिला आयोग की, इसके बारे में हम बात किया था, हमने बात किया था एक्ट के बारे में, तो एक्ट है 1990 की, ठीक है। एक्ट है 1990 की, लेकिन इसकी स्थापना हुई थी 1992 में, 1992 में। और इसका आंसर बिल्कुल सही है कि राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष अभी कौन है, तो रेखा शर्मा है। कौन है, रेखा शर्मा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की, तो इसके लिए कौन सा एक्ट है, तो ये 1992 का एक्ट है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की बात करें तो ये किसका एक्ट है, तो ये एक्ट है 1993 का, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं लास्ट जो कि है विकलांग व्यक्तियों के लिए केंद्रीय आयुक्त, ये जो एक्ट है यह है 1995 की है, 1995 की, ठीक है।
इस तरीके से मानवाधिकार से संबंधित जितने भी प्रश्न हो सकते हैं हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको गाइज सेशन पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सही समय पे मिलता रहेगा। ठीक है, चलिए हम अंत भी करते हैं उसी अंदाज में। वंदे कहो कहो मातरम, बात है अपनी आन की, बात है अपनी शान की, जय भारत जय भारती, बोलो जय हिंदुस्तान की। Thank you so much.